हिंदू धर्म में सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है। सावन में भगवान कृष्ण की भी पूजा की जाती है, क्योंकि सावन का महीना चातुर्मास के बीच में आता है और इस दौरान भगवान विष्णु योगनिद्रा में होते हैं। ऐसे में भगवान विष्णु के कृष्ण स्वरूप का पूजन करने से उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। सावन में अगर मोर पंख से जुड़े कुछ उपाय किए जाएं तो जीवन में खुशियां आती हैं और तरक्की हासिल होती है। आइए जानते हैं मोर पंख के कुछ सरल व अचूक उपाय जो बदल सकते हैं आपकी जिंदगी। सावन के महीने में किसी भी दिन मोर पंख लेकर आएं। फिर सूर्य मंत्र हरा हरि हरो स सूर्याय नम या चंद्र मंत्र ओम श्रा श्री श्रौ सह सोमाय नमः मंत्र का 21 बार जाप करें और मोर पंख पर पानी के छींटे डालें। इसके बाद मोर पंख को घर में साफ सुथरी जगह पर स्थापित करें। लेकिन ध्यान रखें कि मोर पंख रखने के लिए घर की पूर्व या उत्तर दिशा बेहद शुभ होती है। ऐसा करने से ग्रहों का अशुभ प्रभाव कम होने लगता है। यदि कोई व्यक्ति आर्थिक तंगी का सामना कर रहा है और लाख कोशिशों के भी इससे छुटकारा नहीं मिल पा रहा तो ऐसे लोगों के लिए सावन का महीना बेहद ही शुभ है। सावन में राधा कृष्ण के मुकुट में मोर पंख लगाएं और 40 दिन बाद इस मोर पंख को उतारकर अपने घर की तिजोरी में रख दें। यह उपाय अपनाने से आर्थिक तंगी दूर होती है। अपने घर के मुख्य द्वार पर एक साथ तीन मोर पंख लगाएं और फिर उसके नीचे सिंदूर या रोली से ओम द्वारपालय नमः जागरे स्थापय स्वाहा मंत्र लिख दें। इस मंत्र के नीचे भगवान गणेश की मूर्ति या फोटो लगाएं। इससे घर में निगेटिविटी नहीं आती और खुशियों का वास होता है। अगर आपके बच्चे को बार-बार नजर लगती है तो सावन के महीने में एक चांदी का ताबीज लाकर उसमें मोर पंख डालकर बच्चे को पहनाएं। इससे कभी बुरी नजर नहीं लगेगी। यह उपाय नवजात शिशु के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण माना गया है। मित्रों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारा चैनल सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन करना ना भूलें। आप अपने प्रश्न कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं।